नमस्कार दोस्तों मैं आज तब अब करता हूँ आप सभी लोगों का आप सब के अपने चैनल बीपे से उतकर स्पेश स्वागत और जैसा कि आप सब को पता है कि हर रोज हम कुछ एक्जाम से ऐसे रिलेवेंट टॉपिक्स को लेकर के आते हैं जिस टॉपिक्स में आपके एक जहां पर विकास की अत्यधिक जरुवत है और साथी साथ ऐसे विकास की जिसको हम कहते हैं सस्टेवल डेवलप्मेंट गोल या यूं कहा जाए कि सतस विकास लक्ष और इसी को मदेदर रखते हुए हमारे बिहार सरकार ने साथ निश्चे योजना लाई आई ज़रा देखत जो 2015 से 2020 तक था और दूसरा साथ निश्चे योजना जो 2020 से 2025 तक रहा साथ निश्चे योजना में हमारे साथ टारगेट्स हैं जैसे एक एक टारगेट्स को हम देखेंगे पहला साथ निश्चे योजना जो कि हम सबने इसके टैनियोर को पूरा किया क्या इसकी इस वीडियो में, साथी साथ हम पार्ट टू में देखेंगे कि इस निश्चे योजना को क्योंकि किसी भी बरी एक इमारत को बनाने के लिए एक अच्छी नीव की जरूत होती है, तो यहाँ पर हम देखें कि किस प्रकार से फाउंडेशन जो हमने पार्ट वन में दिया, उस हम किस प्रकार से आने वाले वक्त में एक इमारत बनाएंगे, इसके ओपर भी हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, तो सारे के साहे लोग इस वीडियो को ध्यान पुर्बक लास्तर देखेगा और आपके आगमी BPSC परिक्चा में, क्योंकि BPSC का रिकॉर्ड है कि अटलिस हर साल एक कोस्टन इस टॉपिक से पूछा है, तो इस बार भी आपके अटलिस्ट एक नंबर तो बनेंगे ही, तो इस वीडियो को अगले 15-20 मिनट तक आपको और आम से ध्यार पुर्बक रूपस में देखना है, तो आईए, सबसे पहले साथ निश्य योजना वर्जन वन, इसकी पहली निश्य योजना है आर्थिक हल युवाओं को बल, अई जरा समझते हैं कि आर्थिक हल युवाओं को बल और इसका क्या-क्या टार्गेट से किस प्रकार से हमने इसको एचीव किया है, तो आर्थिक हल युवाओं को बल, नाम से क्लियर है कि हम बि दूसरे राज्यों में रह रहे हैं जिनको financial के लिए कुछ मोहिया कुछ रकम मोहिया कराई जा रही है तो इसी के अंतरगत बिहार students credit card scheme लाया गया जिसके अंतरगत हम कह सकते हैं कि एक लाख 15165 एप्लिकेशन आए गया जिसमें से 2995 करोर लोन को section किया गया और यह question जो है 67th BPSC प्रिलिम्स में directly आपके पूछा गया था और अभी तक राइडना अगर हम बात करते हैं तो एक लाख 2871 बिहार students credit card issues किये जा चुके हैं यह अभी तक का last economy survey तक के data के हिसाब से आपको मैंने बताया इसके अलाबा इसी का extension मुख मंतरी self-help alliances scheme इसके तहत कोई भी इंसान अगर स्वरोजगार करना चाहे यानि कि खुद का कुछ अपना काम दंदा करना चाहे तो वह इसक अंतरगत कर सकता है जिसके में लगभग 5,4,824 applications आए जिसमें से 4,89,980 को चाटा गया और 630 करोर का fund जो है इसमें distribute किया गया है इस चीज को ध्यान रखना है देन उसके बाद skill youth program इसके अंतरगत अगर हम बात करते हैं तो हमारे बिहार में 534 blocks हैं उन सारे के सारे 534 blocks में skill development यानि कि उनके अंदर का कौसल विक्सित करने के लिए centers को ले गए हैं जिसके तहत अगर देखा जाए तो 17,5,398 applications आए थे जिसके अंतरगत इन में से 10,4,147 लोगों को training मोहिया की गई है और अभी at present जब हम इस वीडियो को देख रहे हैं तो 1,12,92 जो है वो training कर चुके हैं यह data हमने इनको training परदान की और यह training कर चुके हैं साथी साथ यह हमारे 534 जितने भी हमारे बिहार में block हैं उनमें 1609 training centers को स्थापित किया गया है और इसके तहस 702 करोर रुपे का fund दिया गया है यह question BPSC CDPO में पूछा गया था कि कितने training centers को और कितने blocks को cover up किया गया है तो याद रखेगा हमारे सारे blocks 534 और 1609 training centers यहाँ पर open up किये गए हैं इसके अलाबा हमारी दूसरी साथ निश्य योजना जिसके उपर अगर हम बात करते हैं आरक्षित रोजगार महिलाओं का धिकार जैसा कि आप सब को पता है कि हमारे पूरे भारत की या पूरी दुनिया की आधियाबादी महिला है लगभर लगभर और अगर हम अपनी आधियाबादी को आगे नहीं लेकर के जाएंगे तो हमारा राज या देश या पूरी दुनिया विक्सित नहीं कर पाएगी और अगर हम अपने बिहार के context की बात करते हैं तो हमारे बिहार में जो महिलाओं को आरक्षित रोजगार देना बिहार सरकार की मुहीम है जिसके तहट हमारे बिहार में आप सब जब फॉर्म भरते हैं तो आपको बता होगा कि दो प्रकार का आरक्षन होता है एक होता है वर्टिकल रिजर्वेशन दूसरा होता है होरिजेंटल रिजर्वेशन जिसको इस योजना का लक्ष था जिसको हम लोगों ने फुल्फिल कर लिया और आज की रेट में जितने भी गौर्णमेंट जॉब्स जो बिहार सरकार के अंदर आते हैं उनमें महिलाओं को 35% आरक्षन प्रदान किया जाता है थर्ड साथ निश्य योजना हर घर बिजली लगातार यह बेसिकली बिहार सरकार की एक पहल थी जो की कोर फोकस हम कह सकते हैं हमारे सुरुवात का जो पहला वरजन था नितीश कुमार का जो पहला टैनियोर था उसमें की भाई बिजली और रोट्स इसकी कनेक्टिविटी प्र बिहार ने सबसे पहले तो इलक्टिशिटी कनेक्शन जितने भी घर हैं रूलर एरियाज बिहार के जो बिहार के ग्रामीन छितर हैं वहां तक कनेक्टिविटी नहीं पहुच पाई है तो वहां तक कनेक्टिविटी इन लोग ने प्रोवाइट कराई साथी साथ एक नया कॉ प्रिपेड मीटर स्कीम जिसके तहर जैसे आज की रेट में फोन होता है फोन में पहले हम रिचार्ज करते हैं फिर इस्तमाल करते हैं ठीक उसी के तहर जो मीटर में भी आप पहले रिचार्ज किजेगा फिर इस्तमाल किजेगा तो यहाँ भी इसके अंतरगत लाया गया उसके बरजन 1 का पार्ट था जिसके तहित हमारे बिहार के गरामीन चेतर में 58,167 watts में काम किया गया और वहाँ पे समझिये की बहतर पानी की सुबधा और नल की सुबधा प्रदान की गई है और यह पंचायतिधा department के द्वारा काम किया गया है जिसमें से अभी at present 56,143 watts जो है इनको complete कर दिया गया है और हमारे कारी की बात अगर हम करते हैं तो हम हमारे target को लगभल लगभल complete कर चुके हैं और हमने यहाँ पर कितना target किया है house जो हमारा लक्ष कितना है तो 86.36 लाक घर जो है वो हमारा targets है और इस target की तरफ हम बहुत तेजी से बर रहे हैं यह basically public health engineering department के दोवारा किया जाता है और यह काम किया गया था 26,272 घरों पॉए जिसमें से हम लोगों ने अभी 25,599 घरों को complete कर दिया जहां पे हम quality जो पानी है उसको पहुँचा पा रहे है इसके अलाबा अगर हम लोग बात करते हैं कि सहरों की बात अगर करें या सहर, ग्रामीन या फिर ऐसे जो हमारे नगर, पंचाज, जो transitional phase में है, उन छेतरों में भी हमने काम किया है और साथी साथ उन छेतरों की targets की बात अगर हम करते हैं तो 26,583 watts हमने complete कर दिया है और हमारा आने वाले वक्त में 10,19,000 घरों को cover किया गया है और करने का target है इसके अलाबा सहरों के specifically अगर हम बात करते हैं, तो सारे सहरों में 3,370 watts में से 2,101 watts में हमने अपना काम पूरा कर लिया है और लगभा लगभा 10,26 लाग घरों में हमने अच्छा और स्वच पानी पहुचाया है ये इसकी उपलवता है इसके बाद अगर हम बात करते हैं घर तक पक्की गली नाली घर तक पक्की गली नाली कहने का मतलब हुआ कि बिहार जो एक मौनसून जलवायू वाला छितर है जहां पे बारिस काफी यादा होती है और सबसे बरी समस्या हमारे बिहार में ड्रेनिस की समस्या होती है देखते हैं पानी कैसे ही खटा हो जाता है आप सब लोग अपने आसपस देख सकते हैं अभी तो बारिस वैसी हबी हुई नहीं लेकिन अगर होगी तो आप देख सेंगे इस चीज को समझ पाएंगे कैसे पानी खटा हो जाता है और आपके घर तक जाने का या बहुत सारे ऐसे घर हैं जिनके घरों में भी पानी पहुंच जाता है और वहां तक एक पक्की सरक नहीं है तो बिहार के हर एक घर तक पक्की सरक साथी साथ वहां के ड्रेन सिस्टम को बहतर करने के लिए ये हमारी पाचमी हमारी साथ निश्चय योजना में से जिसके तहत हम लोगों ने 1,14,479 वाट्स को कवर अप किया है हम लोगों ने कवर अप किया है सेहरों की बात करते हैं तो लबह 3,340 वाट्स और ये Urban Development and Housing Department के दौरा किया गया है और 2,735 वाट्स को हमने कम्प्लीट किया है और मोटा मोटे अगर देखा जाए तो 6,86 लाग घर को यहां पे कवर अप किया है अगस्त के महीने में 2022 में हुई थी उसमें एक कोश्चन पूचा गया था ग्रामीन टोला संपर्क निश्चय स्कीम यह भी इसी के अंतरगत आती है जिसमें अगर हम लोग बात करते हैं तो 4,643 टोला जो है टोला बेसिकली सब इस्तमाल किया जाता है खास कर बिहार के इन छित्रों में जिन छित्रों की कनेक्टिविटी थोड़ी सी दूर हो जाती जो चौर मन इन सब जगों पे रहते हैं इन सब जगों पे जो गोखूर जिल जिसको हम कहते हैं जिसको देसी बाता हमें चौर मन ताल यह सब कहते हैं उन जगों पर 4,643 टोला जो है इनको कवर्ट किया जा रहा है 77,384.23 किलोमेटर रोट्स कंस्ट्रक्ट यहां किया जा रहा है ताकि लगभग 4,532 जो घर है उनको कनेक्टिवीटी प्रदान की जाए तो यह था हमारे पांच में साथ निश्य योजना का टार्गेट जिसको हम लगभा लगभा फुल्पिल कर चुके हैं 77, हमारे छटे साथ निश्य योजना की बात करते हैं जिसका मतलब है सौचाले निर्मान घर का सम्मान यह basically health and hygiene related है साथ ही साथ एक हमारे social structure से भी related है क्योंकि घर का सम्मान भी इसके साथ जुरा हुआ है इट मीन्स की सौचाले एक तो hygiene, health and hygiene के लिए काफी important है दूसरी चीज की घर में बहु बेटियां और खासकर गाओं की बात अगर हम करते हैं यह घर से बाहर जारी, दूर जारी तो उनके सम्मान की भी बात होती है तो इसलिए सौचाले को सम्मान के साथ जोर करके प्रस्तुत किया गया है इसके तहत आपको बताते चलें कि 8386 पंचायद जो बिहार के जो सारे पंचायद है यह बहुत ही अच्छा टार्गेट हमने यहाँ पर अचीव किया है, कागजों पर ही सही लेकिन किया तो है लगभा लबग हमारे बिहार के सारे पंचायद यानि कि 8386 पंचायद यह ODF यानि कि ओपेन डिफ्रक्शन फ्री जो है यह घोसित कर दिये गए हैं साथी साथ 123.27 लाग घर रूलर डेवलप्मेंट डिपार्टमेंट के अनुसार साथी साथ 534 हमारे ब्लॉक 101 सब डिवीजन और हमारे सारे डिस्टिक्स को ODF मुक्त कर दिया गया है इस चीज को ध्यान रखना है तो यह हमारा सबसे बड़ा अचीव्मेंट रहा है कि आज के डेट में खुले में सौच करना हमारे बिहार में बंध हो चुका है खतम हो चुका है क्योंकि हमने सब को ट्वालेट्स जो है प्रोवाइड करा चुका है इसके साथी साथ 3.82 लाक जो है इंडिवीजुल ट्वालेट्स हमने बनाए घरों में साथी साथ ऐसे जैसे मान के चली कहीं पे रीच अगर नहीं हो पा रहा है जगा नहीं है किसी के घर में या कहीं पे तो उस केस में हम 13,656 जो है कॉम्मिटी ट्वालेट्स का भी निर्मान किये है जो की कंस्ट्रक्ट किया गया है अर्वन डेवलप्पेंट एन हाउसिंग डिपार्टमेंट का साथी साथ लगभग 3,366 अर्वन वाट्स और 142 मुलिस्पल कॉर्परेशन्स को हमने O.D.F यानि की खुले में सौच मुक्त जो है इसको कर रखे हैं तो ये हमारा एक बहुत तगरा अचीब्मेंट यहां से हमें नजर आ रहा है और हमारे साथ निश्य योजना वर्जन वन की बात करते हैं तो अबसर बड़े आगे बड़े अगर हम इसकी बात करते हैं तो हमारे बिहार में लगभग A&M Institute यानि के Auxiliary Nurse and Midwives ये लगभग 36 सबडिविजन्स में ओपन अप किये गये हैं और हमारे 101 सबडिविजन्स की बात करते हैं तो उस 101 सबडिविजन्स में से 36 सबडिविजन्स में इसको ओपन अप किये गये हैं साथी साथ 54 सबडिविजन्स को हमने यहां पर टार्गेट किया इसके अलाबा GNM जिसको हम कहते हैं General, Nursing and Midwives इसकी बात अगर हम करते हैं तो हम हमारे 12 डिस्टिक्स में इस इंस्टिचूट को ओपन अप कर रहे हैं ताकि हम हमारे Health and Sector को बहतर कर सकें टार्गेट हमारा 23 जिला है साथी साथ पैरा Medical Institute की बात अगर हम करते हैं से Pharmacy College हो गया, यह सब सारे College हो गया इसके तरह बात करते हैं तो हमने 12 डिस्टिक्स में अभी ओपन अप कर लिया है और हमारा टार्गेट है बिहार के 28 जिलों में पैरा Medical Institute को ओपन करना साथी साथ Pharmacy Industry की बात करते हैं तो Pharmacy College हमने 5 डिस्टिक्स में ओपन अप किया है 5 डिस्टिक्स हमारा टार्गेट है जिसमें से हमने 3 डिस्टिक्स में Pharmacy Institute इसको ओपन कर दिया साथी साथ B.S.C. Nursing की पढ़ाई हमने हमारे बिहार के 4 Medical College में सुरू किया इस योजना के तहद और 3 नए Medical College बनाने की बात कही जा रही ताकि बिहार का बच्चा भी यहीं पढ़ेगा बिहार का बच्चा यहां से पढ़लिक करके समझदार होगा और काम भी यहां पे करेगा साथी साथ 14 Polytechnic Institutes जो है इसको भी ओपन किया गया जिसको ITI करना हो या फिर जैसे मान के चले किसी को ITI या फिर कुछ ऐसे जूनियर इंजिनियर्स वाले जो होते हैं जो बहुत सारे जॉब्स निकलते हैं तो उसके अंतर अगर 14 नए Polytechnical Institute जो है इसको उपन अप किया गया है बिहार में इसके अलाबा 11 Engineering College नौ, Women Industrial Training Institute जिसमें खासकर महिलाओं को जैसे महिलाओं अगर देखा जाये तो बुनकर का काम बहुत अच्छा कर सकती है वीविंग का काम या फिर जो टेडिशनली वह जानती है तो उन सब के लिए Special महिलाओं को केटराइज करते हुए उनके कौसल को निखारने के लिए 9 Women Industrial Training Institutes ओपन किये गए हैं 37-32 Sub-Divisional Level Training Institutes बिहार में ओपन अप किये गए हैं और इस तरीके से हमने हमारे 7 निश्य योजना के 7 लक्ष को पूरा कर दिया है और दूसरे वर्जन की बात अगर हम करते हैं तो 7 निश्य योजना 2.0 जो की 2020 से 2025 तक का टार्गेट लिया है और अब फाउंडेशन हमने बिल्डप कर रखा और फाउंडेशन बिल्डप करने के बाद अब हमारा वक्त आ चुका है कि इसके उपर हम इमारत त्यार करें और इसी के तहट बिहार सरकार भी एक सेर्फ ग्लानिट बिहार यानि कि जिसको हम कह सकते हैं कि आत्म निर्भर बिहार बनाने के लक्ष की तरह बर रही है और फाइनेंसियल एर 2021 में लगभग 4671 करोर का बजट डाला गया है ताकि हम साथ निष्चा योजना 2.0 को बहतर कर सके एक बार साथ निष्चा योजना 2.0 को देखा जाए जैसे कि अगर देखा जाए यह जो हमारा पहला टार्गेट था पहले साथ निष्चा योजना का सा है कि सारे टार्गेट को हम लोगोंने almost full up कर दिया है अब दूसरा टार्गेट आप देखिए जैसे कि युवा सकती बिहार की प्रगती यहाँ पे डील कर रहा है पहले हम लोगोंने युवा को क्या किया युवा को हम लोगोंने इस लेवल के इस लाइक बनाया उसको financial help करके कि अब इस लेवल का हो चुका है कि वह अब सकती साली हो चुका है कहने का मतलब कि वह अब human resource बन चुका है वह अब मानव संसादन बन चुका है और जब युवा मानव संसादन बन चुका है मतलब बिहार की प्रगती तै है तो यह अब part 2 में है इसमें था आरक्षित महिलाओं को अधिकार, यानि कि महिलाओं को अधिकार मिल चुका है, महिलाओं अब सक्षम हो चुकी है, तो अब महिलाओं क्या बनेगी, ससक्त बनेगी और सक्षक बनेगी, कहने का मतलब कि महिलाओं को अब रोजगार मिल चुका है, महिलाओं अब वोवेन इंपार्मेंट की बात कह रहा है दूसरा निश्चे तीसरे निश्चे की बात अगर हम करते हैं तो हमारे वर्जन वन में था हर खर बिजली लगातार अब हर घर में बिजली तो पहुँच चुकी है तो अब हम क्या करेंगे तो अब यहाँ पे इसी को अपडेट करके बोला गया कि हर घेट को सिचाई का पानी क्योंकि हम सिचाई की बात करते हैं तो हमारे बिहार में अभी भी 45 फीजदी के आसपास ऐसे छितर हैं जहाँ पे सिचाई लोग नहीं कर पाते हैं वो डारेक्टली डिपेंडेंट होते हैं पारिस पे तो वहां तक सिचाई का पानी पहुचना है चोथा वर्जन अर देखें हर घर नल का जल यग पो पहुच चुका है तो अब इसके बाद इसका वर्जन क्या है अगला वर्जन तो सवच गाउं समरिद गाउं यानि कि गाउं की सवचता की विक्सित सहर होगा और वर्जन 6 की बात करते हैं सौचाले निर्मान घर का सम्मान अगर हमने इसको कवर अप कर दिया है तो सौचाले निर्मान घर का सम्मान क्योंकि अब सौचाले तो हर जगा बन चुका हमारे सारे डिस्टिक्स ODF हो चुके हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि अब इसी को आगे बढ़ाते हुए हम सुलब संपक्ता यानि की connectivity को बहतर करने की बात कर रहे हैं। इसके अलाबा अब सर बढ़े आगे बढ़े यानि कि हम लोगों ने सारे के सारे जितने भी हमारे बिहार के बच्चे थे उनके लिए A&M Institute हो, Para Medical Institute हो, Medical College हो, Engineering College हो, सारे के सारे University College को हमने उपन अप कर दिया। अब इसके बाद क्या है तो सबके लिए स्वास सुबधा यानि की हिल्थ सेक्टर में हम काम करने का अगला लक्ष लेते हैं तो इस प्रकार से हम लोगों ने हमारे बिहार के साथ निश्चे योजनाओं के बारे में पूरी के पूरी जानकारी ली आपके आगमी BPSC 70 परिक्षा में या वीडियो काफी कारगर साबित होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद तो आई ही होगी तो पसंद आई है तो जरूर अपने दोस्तों के साथ एक बार सेर कर दीजेगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्स्राइब करन ना बूलें थैंक यू